Rohit Sharma और Shubman Gill के बीच में lafda हो गया है।
क्या क्या बोला तूने?
जी हाँ गाइस, सही सुना आपने।
मैं नहीं मानता।
आप मानो या ना मानो गाइस, लेकिन ये सच है। यहाँ तक कि Shubman Gill ने Rohit Sharma को इंस्टाग्राम पे अनफॉलो भी कर दिया है। सुना गया है कि गिल को BCCI इंडिया वापस भेज रहा है और BCCI ने ये कंफर्म कर दिया है कि गिल को डिसिप्लिनरी इश्यूज की वजह से वापस भेज रहे हैं। जी हाँ गाइस, गिल अपने टीम के साथ यूएसए गए जरूर थे, पर वो अपनी टीम के साथ नहीं थे। यहाँ तक कि वो इंडिया वर्सेस पाकिस्तान मैच के दौरान भी मौजूद नहीं थे। यहाँ तक तो ठीक था गाइस, लेकिन गिल ने Rohit Sharma को इंस्टाग्राम पे भी अनफॉलो कर दिया है। अब कोई तो रीजन होगा जिसकी वजह से गिल ने इंस्टाग्राम पे Rohit Sharma को अनफॉलो किया है। अभी फॉलो अनफॉलो का बात साइड पे रखते हैं और आते हैं मेन मुद्दे पर। तो क्या BCCI गिल के अगेंस्ट भी सेम एक्शन लेगा जो उन्होंने श्रेयस अय्यर और ईशान किशन के खिलाफ लिया था? अब ये बात तो BCCI जानता है कि गिल के अगेंस्ट क्या एक्शन लिया जाएगा। कल इंडिया वर्सेस कनाडा का मैच भी कैंसिल हो गया गीली आउटफिट की वजह से। अब इस कैंसिलेशन से कोई फर्क तो नहीं पड़ता है क्योंकि इंडिया ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है सुपर एट के लिए और कनाडा ऑलरेडी बाहर है सुपर एट से। तो दोस्तों, आपको Shubman Gill और Rohit Sharma के लफड़े के बारे में क्या कहना है comment में जरूर बताना।